दोस्तों, india में इतना बड़ा रेल नेटवर्क होने के बावजूद हमें मेट्रोस की क्यों ज़रूरत पड़ी? इतना बड़ा पब्लिक ट्रांसपोर्ट होने के बावजूद हमें इन मेट्रोस का क्यों सहारा लेना पड़ रहा है? इतने बड़े स्तर पर कंस्ट्रक्शन चल रहा है मेट्रोस का, हर सिटीज़ में इसका काम चल रहा है, तो इसका क्या ज़रूरत आन पड़ी? अगर हम बात करें सिर्फ मेट्रोस की, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की, तो अगर इस पैसे को कहीं और लगाया जाता तो इससे क्या बेनिफिट निकल सकते थे? तो चलते हैं दोस्तों, समझते हैं इस थ्योरी को कि हमें इन metro स्टेशन मेट्रोस की क्यों ज़रूरत पड़ी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूँ REINFORCE के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने देखा ही होगा कि जितने भी हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट हैं, अगर मैं बात करूँ बसेस की, रेल नेटवर्क की, तो जो हमारा रेल नेटवर्क है वो पूरी india में फैला हुआ है। अगर आपको किसी भी जगह, एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो हम ट्रेन का सहारा लेते हैं। अब अगर मैं बात करूँ एक जगह से दूसरी जगह पहुँचने की, तो जो टाइम कंज्यूमिंग है, अगर मैं बसेस की बात करूँ तो बस क्या है ना, बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है। और अगर मैं ट्रेन की बात करूं तो ट्रेन की हालत कुछ इस तरह है कि वो टाइम से तो पहुंचा देती है, बट लेट होता है, कभी आपका जल्दी है, तो इसमें क्या है आपका थोड़ा सा टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा लग जाता है, क्योंकि जितनी भी ट्रेन्स है वो कभी ना कभी आपका ठीक टाइम पर नहीं आती है, कभी एक घंटा लेट है, कभी दो घंटा लेट है, तो जितने भी यात्री हैं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है इस बात से। तो दोस्तों, इन मेट्रोस का क्यों सहारा लेना पड़ा? अगर मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करूं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को छोड़ देता हूं एक दिन के लिए, अगर मैं सिर्फ बसेस वगैरह बंद कर देता हूं तो जो हमारी ट्रांसपोर्टेशन की कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। इसी वजह से क्या हुआ कि सबसे पहले जो हमारी metro की लाइन बिछी थी, जो हमारी metro स्टार्ट हुई, वो हमारा कैलकाटा में स्टार्ट हुई थी और इसमें अंडरग्राउंड भी थी, आपका एलिवेटेड सेक्शन भी थे। एलिवेटेड सेक्शन मतलब जो ऊपर से हमारी metro निकलती है, और अंडरग्राउंड मतलब जो हमारा ज़मीन के नीचे से metro जाती है। तो ये दोनों चीज़ें वहाँ पर शामिल थी। अब इसको क्यों लाया गया? क्योंकि जो हमारा कैलकाटा है यहाँ पर क्या है, आपका बहुत ज़्यादा क्राउडेड एरिया है, तो इसमें क्या है दोस्तों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत बार फेल हो चुका था, इस वजह से यहाँ पर मेट्रोस का निर्माण किया गया। और india में सबसे पहले जो metro चली थी वो आपका कैलकाटा में ही चली थी। अब अगर दोस्तों मैं बात करूँ इसकी कॉस्ट की, अगर हम किसी भी स्टेट में अगर metro का निर्माण करना चाहते हैं तो उसमें सबसे पहले तो ये प्रायोरिटी रहती है कि आपका जो कस्बा है, कोई शहर है, तो वहाँ पर आपकी जो जनसंख्या है वो 10 लाख से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी वहाँ पर metro का काम शुरू हो पाएगा। क्योंकि metro अगर आप वहाँ पर चला रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि खाली खाली फेयर आप निकाल देंगे, कम से कम उसमें इतनी सिटिंग होनी चाहिए, मतलब कि इतने यात्री वहाँ पर होने चाहिए कि जो वो फेयर कर रही है, मतलब वो जितना भी चल रही है तो उसका पैसा एटलीस्ट निकल जाए। तो जितने भी शहर हैं तो वहाँ पर उसकी पॉपुलेशन के हिसाब से metro को चलाया जाता है। 10 लाख से ज़्यादा अगर उस सिटी में क्राउड है तो वहाँ पर metro का निर्माण किया जा सकता है, अगर नहीं है तो वहाँ पर metro का निर्माण नहीं होगा। और अगर मैं इस कॉस्ट की बात करूँ तो कॉस्ट दोस्तों बहुत ज़्यादा लग जाती है। अगर मैं एक एलिवेटेड सेक्शन की बात करूँ जो ऊपर से चलता है, जो आपने सामने देखा होगा, जो ब्रिज के ज़रिए चलता है, जो भी एलिवेटेड सेक्शन है, तो उसको बनाने में दोस्तों बहुत ज़्यादा खर्चा लग जाता है। अगर मैं लगभग अनुमान लगाऊं तो 150 से 200 करोड़ तक का इसमें पर किलोमीटर में खर्चा आ जाता है। अब ये बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट है, इस वजह से metro को बहुत ही सुपीरियर तरीके से चलाया जाता है, मतलब कि बहुत ही सर्वे करके इस चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि इसमें यहाँ पर एलिवेटेड चलानी है या फिर अंडरग्राउंड चलानी है। अगर मैं अंडरग्राउंड सेक्शन की बात करूँ, इसके प्राइसिंग की बात करूँ, तो यहाँ पर दोस्तों क्या है कि अंडरग्राउंड सेक्शन में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है। अगर मैं लगभग कॉस्ट की बात करूँ तो साढ़े चार सौ से लेके पाँच सौ करोड़ तक पर किलोमीटर इसका कॉस्ट लग जाता है। तो ये इतना ज़्यादा क्यों लग जाता है, एलिवेटेड सेक्शन इतना आ, कम में क्यों बनता है और अंडरग्राउंड इतना क्यों बनता है? तो दोस्तों अंडरग्राउंड में क्या है कि आपको एक टनल बिछाना होता है। अगर टनल आपको बिछाना है तो सबसे पहले इसमें क्या होता है कि दोस्तों सर्वे करना पड़ता है। एक यूटिलिटी सर्वे है, आपके ज़मीन के नीचे क्या क्या चीज़ें हैं, ये सब कुछ हमें देखना पड़ता है, तभी जाकर हम क्या करते हैं, एक टनल बना पाते हैं। अब दोस्तों टनल की कॉस्ट इतनी ज़्यादा क्यों आती है? क्योंकि इसमें क्या है दोस्तों, वेंटिलेशन सिस्टम भी लगाने होते हैं, बड़ी बड़ी मशीनरीज के थ्रू इसको एक्सकेवेट करवाना होता है। दोस्तों पहले जो अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन बनाए जाते थे उसमें क्या होता था दोस्तों, जो हम टनल बनाते थे वहाँ पर कट एंड कवर मेथड का यूज़ किया जाता था, मतलब कटिंग की जाती थी और वहाँ पर आपका कवर कर दिया जाता था कॉन्क्रीट से। बट अब क्या है दोस्तों, बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी हाई हो गई है, इस वजह से हमारी जो मेट्रोस जो अंडरग्राउंड बनती है वहाँ पर टीबीएम का यूज़ किया जाता है, टनल बोरिंग मशीन का यूज़ किया जाता है। जब पहले टाइम पर हम जब मेट्रोस का अंडरग्राउंड मेट्रोस का निर्माण करते थे तो वहाँ पर क्या होता था दोस्तों, टीबीएम के ज़रिए हम उसको एस्केवेट करते थे और जो हमारी टीबीएम थी वो हमारा इंडिया से नहीं आती थी, बाहर से आती थी, उसको किराए पे लेके आते थे, तब जाके हम वहाँ पर उसको एस्केवेट करवाते थे, मतलब कि टनल बनाते थे। तो इसमें दोस्तों क्या था, बहुत ज़्यादा कॉस्ट लग जाता था, इस वजह से हम अंडरग्राउंड metro को थोड़ा सा कम प्रिपेयर करते थे और एलिवेटेड सेक्शन पे ज़्यादा ध्यान देते थे, क्योंकि अगर हमें अंडरग्राउंड metro बनानी है तो हमें ये सर्वे करना होता था कि यहाँ पर अंडरग्राउंड हो सकती है कि नहीं हो सकती, क्योंकि क्राउडेड एरिया जहाँ पर भी है वहाँ पर हम एलिवेटेड तो नहीं निकाल सकते, वहाँ पर हम सिर्फ अंडरग्राउंड metro का ही यूज़ कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे दोस्तों इसकी कॉस्ट की। अब इसकी कॉस्ट इतनी ज़्यादा बढ़ क्यों जाती है? अगर आप कोई भी टनल बनाते हैं तो उसमें दोस्तों आपको बहुत सारे वेंटिलेशन सिस्टम लगाने पड़ते हैं, जैसे कि टीवीएस लगाना होता है, आपका टनल वेंटिलेशन सिस्टम लगाना होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है। क्योंकि अगर हम कोई भी टनल एक्सकेवेट कर रहे हैं तो उसमें क्या है दोस्तों, कहीं पर आपका कुछ भी चीज़ आ सकती है, जैसे स्टोन आ जाता है आपका, कोई भी हेरिटेज चीज़ें आ जाती है, या फिर आपका कोई भी पाइपलाइन होती है वो फट जाती है। तो इसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती है, इस वजह से इसकी कॉस्ट थोड़ी हाई चली जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये इसमें इतना पैसा लग तो जाता है, बट इसका रेवेन्यू कैसे जनरेट होता है। दोस्तों अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं तो रेवेन्यू ये बहुत आसानी से ग्रैब कर लेती है, मतलब कि निकाल लेती है। जैसे कि आप बात करें, अगर मैं दिल्ली की ही बात करूं तो delhi metro क्या है दोस्तों, आपका जो रेवेन्यू है वो रेवेन्यू आपका एक तो वो फेयर से ही सारा पैसा निकाल लेती है। जैसे कि अगर मैं बात करूं जो delhi metro है उसमें बहुत ज़्यादा क्राउड रहता है, इसी वजह से जो भी मेट्रोज़ का किराया होता है उस किराए से उसका रेवेन्यू निकल जाता है। आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो आपको या तो टोकन लेना होगा या फिर कार्ड लेना होगा, तो जो उसमें अमाउंट जाता है बीस रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये, तो ऐसे ही दोस्तों बहुत लाखों पैसेंजर एक दिन में वहाँ पर सफ़र करते हैं। तो आप छोटा मोटा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर तीस रुपये भी के भी कोई टिकट लेता है तो सुबह से शाम तक कम से कम लाखों लोग वहाँ पर ट्रैवल कर देते कर लेते हैं और जो इसका रेवेन्यू है वो जनरेट हो जाता है। फिर आता है दोस्तों एडवर्टाइजमेंट। एडवर्टाइजमेंट दोस्तों क्या होता है कि जैसे कि आपने देखा ही होगा कि मेट्रो स्टेशन जितने भी होते हैं वहाँ पर बड़े बड़े बैनर लगे होते हैं। आपका metro का जो हमारी metro आती है वो भी एडवर्टाइजमेंट से ढकी रहती है और आपने बैनर देखे होंगे, होर्डिंग देखे होंगे। तो मेट्रो स्टेशंस पे ऐसी चीज़ें लगाने पे ये जितना भी कॉस्ट जाता है वो सारा मेट्रोज़ के पास ही जाता है। अगर मैं डीएमआरसी की बात करूँ तो वो जितनी भी होर्डिंग लगवाता है, जितने भी पोस्टर लगवाता है मेट्रो स्टेशन पे या फिर मेट्रोज़ पे, तो उसके जितना भी पैसा है वो डीएमआरसी के पास जाता है। अगर गवर्नमेंट भी किसी चीज़ का प्रचार करा रही थी वो सारा पैसा आपका डीएमआरसी के पास जाएगा। ये तो था एडवर्टाइजमेंट का। फिर आता है दोस्तों रेंटेड। आपने मेट्रो स्टेशन पे देखा होगा कि बहुत सारी छोटी मोटी शॉप्स वहाँ पर खुली होती है, तो उसका जो रेंट है वो भी दोस्तों कहाँ जाता है, वो भी metro के अंदर अंडर में ही जाता है, डीएमआरसी के अंडर में ही जाता है, या फिर आपकी कोई भी स्टेट में कोई भी metro हो तो उसके अंडर में जाता है। तो ये इससे रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। दोस्तों इसी तरीके से अगर हम किसी कॉस्ट को वहाँ पर लगा रहे हैं तो बहुत ही आसानी से वो सारा रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। अगर मान लीजिए आपके हज़ार करोड़ पंद्रह सौ करोड़ वहाँ पर लग भी रहे हैं तो वो बहुत ही कम टाइम में ये सारा रेवेन्यू वहाँ पर कलेक्ट हो जाता है। तो इस वजह से दोस्तों क्या होता है, जितनी भी मेट्रोस अभी चल रही है वो सारी प्रॉफिट में चल रही है, कोई भी घाटे में नहीं है। तो ये बहुत बड़ी क्रांति है किसी भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए, क्योंकि अगर आप एक दिन के लिए मेट्रोस को अगर बंद कर दिया जाए तो रोड पे क्या है दोस्तों बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाएगा, क्योंकि पब्लिक क्या है दोस्तों बहुत सी जगह पर सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन के लिए सिर्फ metro का ही यूज़ करती है। अगर metro एक दिन के लिए बंद हो जाएगी तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो रोड पर क्या हाल होगा, हर जगह ट्रैफिक जाम लगेगा, सब लोग अपनी पर्सनल गाड़ियों से आया करेंगे, या फिर आपका जितने भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट होंगे, रोड है, बसेस हैं, कुछ भी है, तो वहाँ पर क्या है बहुत ज़्यादा जाम का सामना आपको देखने के लिए मिल सकता है। इसी वजह से दोस्तों जितनी भी हमारी मेट्रोज़ हैं वो बहुत ज़्यादा कारगर हैं और हर स्टेट में इसको आना चाहिए, सिटी टू सिटी कनेक्ट होनी चाहिए। सो आई होप दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो मेट्रोज़ हैं वो इंपॉर्टेंट क्यों हैं हमारे लिए। और दोस्तों अगर आप लोगों को मेट्रोज़ के बारे में ज़्यादा और अच्छे से जानना है तो आप हमारा REINFORCE एप्लीकेशन पे मेट्रो प्रोजेक्ट का कोर्स परचेज कर सकते हैं। उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से डिफाइन किया हुआ है कि किस तरीके से metro बनाई जाती है, इसका कॉस्ट क्या लगता है, कितना सरिया कितना एग्रीगेट लगता है, तो आप उसमें भी इस चीज़ को देख सकते हैं। आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे REINFORCE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.